नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dividend yield fund के बारे में कि dividend yield fund क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पे लिखा हुआ है dividend. तो सबसे पहले समझते हैं dividend क्या होता है। मान लीजिए एक्स वाई जेड नाम की एक कंपनी है जो कि पब्लिक कंपनी है, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट है और बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करती है। स्टार्टिंग के समय में इस कंपनी ने अपना पूरा प्रॉफिट अपने एक्सपेंशन के लिए लगाया और अब एक समय ऐसा आ गया है जब ये लार्ज कैप स्टॉक हो गई है, यानी बहुत बड़ी कंपनी हो गई है, इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा हो गया है। अब और इसे एक्सपेंशन करने की ज़रूरत नहीं महसूस होती। तो अब ये जो प्रॉफिट अर्न करेगी, अब ये जो प्रॉफिट अर्न करेगी तो ये सोचेगी ऐसा करते हैं जो हमारे शेयर होल्ड, जो हमारे शेयर होल्डर हैं उनमें बांट देते हैं कुछ पैसे, तो इसके लिए ये dividend प्रोवाइड करेगी, इसके लिए ये dividend प्रोवाइड करेगी। अब ये dividend हो सकता है कि ईयरली हो, या हो सकता है कि ईयर में दो बार हो, या हो सकता है ईयर में चार बार भी ये dividend प्रोवाइड कर सकती है। वो डिपेंड करता है कि कंपनी का क्या नॉर्म एंड रेगुलेशन है, ठीक है। तो वो आपको समझ आया कि ये dividend क्या होता है। ज्यादातर जो वेल एस्टेब्लिश कंपनियां होती, पुरानी कंपनियां हो जाती हैं, काफी विस्तार कर लेती हैं, काफी अच्छा खासा उनका काम चल रहा होता है, वो अपने शेयर होल्डर को अपने आप से जोड़ने के लिए dividend प्रोवाइड करती हैं। और ये जो जो dividend है ये आपका एक रेगुलर इनकम हो जाता है जो आपके सीधे आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। अब dividend yield मतलब ये हो गया कि अब जब आप किसी स्टॉक को देखेंगे तो उसमें लिखा होता है dividend yield कितना है, तो इससे पता चल जाता है कि कंपनी जो है ओवरऑल dividend yield कैसी दे रही है। अगर ज़्यादा और अगर dividend yield ज़्यादा है तो ज़्यादा बेटर कंपनी है, ज़्यादा अच्छा काम कर रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं dividend yield fund के बारे में। तो जब भी आप अपना पैसा किसी फंड हाउस में देते हो जो कि dividend yield स्कीम पर फोकस करता है तो उसे कहा जाता है dividend yield fund. तो उसमें आपका पैसा लगता है, एक ऐसे स्टॉक्स को वो पिक करते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा dividend आपको प्रोवाइड करे। तो अब आपने समझ लिया कि dividend yield fund क्या होता है, और बिल्कुल ये भी एक म्यूचुअल फंड का ही पार्ट है। इसमें भी पैसा कई लोग मिलकर पूल करते हैं और फिर वो पैसा फंड मैनेजर के द्वारा अलग-अलग स्कीम्स में निवेश किया जाता है या अलग-अलग स्टॉक्स में निवेश किया जाता है। अब यहां पर आपको यह देखना है कि dividend yield fund में किसे निवेश करना चाहिए और इसकी क्या खासियत, इसकी, इसकी क्या बेनिफिट्स हैं। पहली चीज तो यह है कि यहाँ पे आपको dividend मिलता है। Dividend मिलता है, इसका मतलब यह है कि आपको रेगुलर, आपको रेगुलर इनकम मिल पाती है, आपको रेगुलर इनकम मिल पाता है। अगला फायदा यह है कि ये स्टेबल कंपनियां होती हैं, स्टेबल कंपनियां होती हैं क्योंकि इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन, इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ही ज़्यादा होता है। बहुत बड़ी कंपनियां होती हैं इसलिए स्टेबल होती हैं। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा खराब जा रहा है तब भी इनका रिटर्न बहुत ज़्यादा कम नहीं होता है एज कंपेयर टू मार्केट। तो स्टेबल परफॉर्म कर रही होती हैं, बड़ी कंपनियां होती हैं, इसमें आपका रिस्क बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। यहाँ पे आपका रिस्क बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। साथ ही साथ अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो भी आप इसको चुन सकते हो, ये आपके लिए बेटर होता है। इसके अलावा अगर आप न्यू इन्वेस्टर हो, आप न्यू इन्वेस्टर हो, आप इस अभी आप इनिशियल लेवल पर निवेश करना स्टार्ट कर रहे हो तो भी आपके लिए dividend yield fund चुनना ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो यहाँ पर आपके ये कुछ फायदे हैं, कुछ खासियत है जिसके एवज में अगर आपको लगता है कि ये सारी खासियतों को अगर आप कंसीडर करना चाहते हो तो आपके लिए dividend yield fund एक अच्छा विकल्प हो सकता है। इसके अलावा और बहुत सारे अलग-अलग फंड स्कीमें होती हैं, वो डिपेंड करता है कि आपका आप नज़रिया क्या है, उस नज़रिया के हिसाब से डिपेंड करता है कि वो स्कीम्स आपके लिए सही है या फिर नहीं है। तो अगर इनमें से कोई भी आपका नज़रिया है तो ये एक बेटर स्कीम आपके लिए हो सकती है। सबसे खास बात इसकी ये होती है कि आपको रेगुलर इनकम जनरेट करके देती है, जो कि ज़्यादा बेटर होता है। एंड एक और खासियत यह है कि ज़्यादा बड़ी कंपनियां होती हैं, स्टेबल कंपनियां होती हैं, तो यहाँ आपके रिस्क भी कम हो जाते हैं। तो आपने समझ लिया कि dividend yield fund क्या होता है। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी एम स्टॉक्स की, वहाँ से आप एम स्टॉक्स को इंस्टॉल करके अगर आप चाहें तो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप म्यूचुअल फंड निवेश, म्यूचुअल फंड में निवेश कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में भी निवेश कर सकते हैं। जय हिंद।